दोस्तों आप अपने घर के चार ओर देखेंगे तो आपको कैसे कई उपकरण दिखाई देंगे जिनमें इलेक्ट्रिक मोटर लगे हैं जैसे कि बच्चों के खेलने के खेलोने, टेबल फैंड, तूथ प्रश, हेर ड्रायर और इलेक्ट्रिक कटिंग चाकू आप इसे चालू करते हैं और किसी तरह ये काम करने लगता है, पर ऐसा कैसे? इस वीडियो में हम इलेक्ट्रिसिटी और मैगनेट यानि की चुम्बक की बेसिक बाते कवर करेंगे और फिर मोटर कैसे काम करता है या समझने के लिए इन सभी को एक साथ रखेंगे आई ये सर्किट से शुरू करते हैं, हमारे पैसे एक बैटरी है, कुछ वायर है और एक ऐसा उपकरन है जो बिजली का उपयोग कर सकता है जैसे की एक लाइट बल्ब इलेक्रिसिटी सर्किट में फ्लो होती रहती है, लेकिन जैसे ही तार टूट जाता है, इलेक्रिसिटी बहना बंद हो जाती है और लाइट बल्ब बुच जाता है क्योंकि अगर हम चाहते हैं कि circuit काम करे तो बस आप इतना याद रखिए कि circuit का रास्ता पूरा होना जरूरी है और जरूरत पढ़ने पर circuit के रास्ते को तोड़ने या जोड़ने के लिए हम switch का इस्तमाल करते हैं तार से बिजली बह रही है इसे conventional flow कहा जाता है अगर हम बैटरी को बाहर निकालते हैं और उसे पलट देते हैं तो current दूसरी तरफ से बहने लगेगा हला कि light pulp अभी भी काम करेगा लेकिन कुछ device ऐसे भी है जो current के प्रवाह के आधार पर अलग तरह से काम करेंगे यह थे circuit के कुछ basic principle अब हम आते हैं magnet पर इसमें एक north pole और एक south pole है और यह magnetic metals को खीचता है जैसे कि यह paper clip यदि आप दूसरे magnet को इसकी तरफ लाएंगे तो विपरीद pole attract होंगे और same pole repel होंगे जरूरी नहीं कि magnet इसी shape का हो उदारां के लिए कुछ magnet जैदा flat हो सकते हैं जैसे कि यह magnet इन magnets को permanent magnets कहा जाता है क्योंकि यह magnets हमेशा काम करते हैं आप इन्हें बंद या चालू नहीं कर सकते यह कई छोटे-छोटे magnetic domains से बना होता है जो एक ही दिशा में रहते हैं लेकिन आगे हम ऐसा magnet भी देखेंगे जिसमें हमेशा ऐसा नहीं होता है अब हम एक permanent magnet लेंगे और बीच में एक छेत करेंगे और इसे एक ऐसी rod पर रखेंगे जहां पर यह आसानी से घूम सके इसके side में एक दूसरा magnet लाने पर हम देखेंगे कि rod पर रखा magnet तुरंत घूमना शुरू कर देगा जब तक कि दोनों magnets के विप्रीत पोल आमने सामने नहीं आ जाते हैं अब अगर side वाले magnet को उलट दें तो same pole आमने सामने आ जाएंगे और एक दूसरे को repel करेंगे और विप्रीत पोल एक दूसरे को attract करेंगे अब अगर हम side magnet को बार-बार उल्टा करते रहेंगे तो हमारा घूमने वाला magnet घूमता रहेगा अभी के लिए बस ये घूमने वाला concept याद रखिए हम इस पर जल्द ही वापस आएंगे यहाँ पर एक metallic bolt है जो magnet नहीं है असल में यह magnetic domain से तो बना है लेकिन इसके magnetic domain विभिन दिशाओं में है चलिए अब इस bolt पर तार को कई बार लपेटते हैं और एक circuit बनाते हैं तारों के माध्यम से बहने वाला current magnetic domains को line up कर देता है इसका मतलब है कि हमने अभी अभी एक magnet या जैदा इस पश्च तरीके से कहें तो एक electro magnet बनाया है या वैसे ही काम करता है जैसे कि एक permanent magnet या लोहे के टुकड़े को उठा सकता है और इसमें एक north और एक south पुल होता है जो दूसरे magnet को attract या repel करेगा लेकिन electro magnet इस माईने में खास है कि इसे light bulb की तरह चालू या बंद किया जा सकता है जबकि permanent magnet के साथ ऐसा नहीं किया जा सकता है अब अगर हम battery को पलट दें तो electric current जो पहले इस तरफ से बह रहा था वो दूसरी तरफ से बहने लगेगा इससे magnet के poles बदल जाएंगे north, south हो जाएगा और south, north हो जाएगा इसे electro magnet की polarity का बदलना कहते हैं पर ऐसा करने का जैदा असान तरीका बैट्री को पलटने की बजाए केवल तारों को पलटना है आई अब हम अपने घूमने वाले magnet पर वापस आते हैं इस बार हम घूमने वाले magnet की जगह पर electro magnet रखतेंगे अब जैसे ही हम इसमें wire जोडेंगे, electro magnet चालू हो जाएगा और side magnet के poles के अनुसार अपने आपको align कर लेगा पर यह जो electro magnet के साथ wire जोडे हैं, यह से freely नहीं खूमने देंगे पर यहाँ पर जो ध्यान देने वाली बात है, वो है electro magnet के खूमने का concept अब अगर हम तारों को आपस में बदलने तो electro magnet के poles बदल जाएंगे सेम pole रिपेल करेंगे और विप्रीत pole attract करेंगे जिसके कारण electro magnet घूम जाएगा तारों को फिर से बदल दीजिए और electro magnet के polarity फिर से बदल जाएगी और एक बार फिर same pole repel करेंगे और विपरीट pole attract करेंगे और electro magnet फिर से घूम जाएगा जदी हम इसी प्रकार polarity बदलते जाएं तो electro magnet लगातार घूमता रहेगा हम इसे ज़्यादा powerful बनाने के लिए दूसरी तरफ एक और permanent magnet लगा सकते हैं ज्यान दें कि इस वाले magnet का south pole center की तरफ है और इस magnet का north pole center की तरफ है इस प्रकार side में लगे हुए magnets के तालमिल से बीच वाला magnet घूमता रहता है यहाँ पर जो हमने देखा वह electric motor का बहुत ही साधारन रूप है इसे उप्योगी बनाने के लिए हमें इसमें कुछ सुधार करने होंगे दो side magnets को हटा कर जैदा powerful curved magnets लगाए जा सकते हैं और wire लपेटे हुए bolt की बजाए हम metal loop का इस्तमाल करेंगे जिसे armature कहते हैं wire जोड़िये और हमारा circuit complete है इस मार आप electro magnet को flat मान सकते हैं जिसका south pole उपर की तरफ है और north pole नीचे की तरफ अब armature तब तक घूमेगा जब तक की विपरीद pole एक दूसरे के सामने नहीं आ जाते हैं हम चाहें तो पहले की तरह ही wire के छोरों को बदल कर electro magnets का घूमना जारी रख सकते हैं लेकिन यहां बैट कर इस wire को switch करते रहना बहुत मुश्किल काम है और इस मुश्किल काम को आसान बनाने के लिए हमें armature में कुछ जोडने की ज़रूरत है जिसे commutator कहा जाता है यह एक ring है जिसमें दो gaps हैं और यह armature के साथ खूमेगा इसमें circuit connect करने के लिए इसके side में दो brushes जोड़े जाते हैं जब commutator घूमता है तब यह brushes इस पर slide करते हैं हमेशा contact बना रहे इसके लिए springs का उपयोग किया जाता है current, wire से brush, brush से commutator ring, commutator ring से armature और फिर armature से commutator ring और brush के माधियम से वापस wire में flow हो जाता है अब जब electromagnet घूमेगा तो armature और commutator ring भी घूमेंगे इस पर electromagnet जब लगब इतना घूम लेगा तब brushes commutator ring के दूसरी तरफ switch कर लेगे याद रखिए दो brushes हैं और यह चीज दोनों तरफ होगी contact switch होने से पहले current इस तरह से flow हो रहा था पर जब brushes side switch कर लेगे तब current इस तरह से flow होने लगेगा और जब current की direction बदल जाएगी तो electromagnet की polarity भी बदल जाएगी और armature घूमता रहेगा असल में commutator ring यहाँ पर वही काम कर रहा है जो पहले हम wire बदल कर कर रहे थे पर इस बार यह सब कुछ अपने आप ही कर ले रहा है जब तक यह battery से जुड़ा हुआ है तब तक यह इसी प्रकार घूमता रहेगा battery disconnect कर देने पर electromagnet भी नहीं रहेगा और घूमना भी बंद हो जाएगा अभी तक हमने armature पर बस एक loop का इस्तमाल किया है इसमें motor की speed irregular होती है और इसके अलावा जब बुशेस commutator ring के टुकडों के बीचों बीच होगा तब इस स्थिती में motor रुक भी सकता है इस मुसीबत से बचने के लिए यहाँ पर हम commutator ring को और दो भागों में बाट कर और एक loop जोड सकते हैं शुरुआत में बुशेस इन दो commutator के टुकडों के contact में होते हैं जो इस electromagnet को on कर देते हैं जिसके कारण या घूमना शुरू कर देता है पर जब commutator ring घूम कर इस position पर आती है तो पुशेस का contact commutator टुकडे के अगले जोडे के साथ हो जाता है जिसका मतलब है पिछला वाला loop off हो जाता है और अगला loop on हो जाता है और अब अगला electromagnet घूमता है पुशेस फिर से contact बदलते हैं और अगला loop on हो जाता है मोटर के घूमने के दौरान यह लगातार होता रहता है और loops एक के बाद एक electromagnet बनते रहते हैं और मोटर को खुमाते रहते हैं कुछ electric motor के armature में कई loops जोड़े जाते हैं जिससे motor smoothly चलता रहता है armature के घूमने से जो घूमने वाला बल पैदा होता है उसे torque कहते हैं ज्यादा torque का मतलब है motor की ज्यादा speed motor का torque बढ़ाने के लिए हम कुछ चीज़ें कर सकते हैं जैसे ज्यादा wire होने से electromagnet ज्यादा powerful होता है उधारन के लिए अगर bolt पर ज्यादा wire लपेटा जाए तो powerful electromagnet बनेगा armature loops भी बहुत सारे wire से बने होते हैं जिसका मतलब है motor में ज्यादा powerful electromagnet होगा और motor भी ज्यादा speed से घूमेगा यही कारण है कि अगर आप किसी असली motor को खोल कर देखेंगे तो पाएंगे कि उसमें बहुत सारा wire लपेटा हुआ होता है ज्यादा wire का मतलब है ज्यादा powerful electromagnet इसे powerful बनाने का दूसरा तरीका है कि इसमें ज्यादा electricity दी जाए आईए हम motor से सम्मंदित और भी कुछ नाम देख लेते हैं यहाँ पर जो parts नहीं खूम रहा है उसे stator कहते हैं जो कि इस case में side में लगे दो permanent magnets हैं यह stator एक motor case के अंदर fit होता है और बीच में जो armature है उसे rotor भी कहते हैं यही वो part है जो घूमता है motor के बीचो बीच एक shaft लगा होता है जो motor के पीछे से बाहर आता है इस वीडियो में आपने जो motor देखा है वह एक DC motor है अगर आपके पास कोई उपकरण है जिसमें movement होता है और वो battery से चलता है तो ज़्यादा chances हैं कि उसमें DC motor ही लगा होगा motor चाहे जिस भी प्रकार का हो लेकिन अधिकांश तरह के motors rotating motion बनाते हैं जिसे बाद में उप्योग अनुसार अलग-अलग motion में बदल दिया जाता है तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताईए और वीडियो को like चैनल को subscribe